Hi everyone, welcome to my channel stock market unlimited. तो देख लेते हैं नाइनटीन्थ ऑफ मार्च के लिए किस तरीके का डेटा बना है सारे प्लेयर्स का और मार्केट कहाँ और कैसे काम कर सकता है। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम Retailers का डेटा देख लेते हैं ना, तो इन लोगों ने देखिए मार्केट के अंदर ना बियरिश पोजीशंस थोड़ी सी बनाई है। इन लोगों ने मार्केट के अंदर कॉल राइटिंग करी है प्लस पुट बाइंग करी है, ठीक है। तो ये क्या एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि मार्केट थोड़ा नीचे की साइड में जा सकता है। इसके बाद में अगर हम DIIs का डेटा देख लेते हैं तो देखिए इक्विटी के अंदर ना इन्होंने 2260 करोड़ की बाइंग करी है आज। फ्यूचर्स के अंदर आप देखेंगे कि इन लोगों ने ना शॉर्ट साइड के कॉन्ट्रैक्ट ऐड किए हैं काफ़ी, 4421 कॉन्ट्रैक्ट्स प्लस लॉन्ग साइड के जो हैं सिर्फ 250 कॉन्ट्रैक्ट्स ऐड किए हैं। इसके बाद में अगर हम FIIs का डेटा देख के चलते हैं तो देखिए इक्विटी के अंदर ना इन्होंने 2051 करोड़ के आसपास की सेलिंग करी है। फ्यूचर्स में अगर आप देख के चलेंगे और ऑप्शंस में इनका डेटा देख के चलेंगे तो थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्शन है, बिकॉज आप देखेंगे देखिए फ्यूचर्स में तो इन्होंने नेगेटिविटी बढ़ाई है अपनी, माइनस फिफ्टी सेवन थाउजेंड से माइनस सिक्सटी वन थाउजेंड के आसपास आए हैं, राइट। अब उसका रीज़न क्या है कि इन लोगों ने शॉर्ट साइड की पोजीशंस जो हैं वो ऐड करी हैं फ्यूचर्स के अंदर, लॉन्ग साइड के सिर्फ वन फोर्टी वन कॉन्ट्रैक्ट्स ही ऐड किए हैं। और ये डेटा आपको दिखेगा ऑप्शंस का कि ये इसमें बियरिशनेस कम हुई है, राइट, माइनस फिफ्टी नाइन थाउजेंड से माइनस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे आया। अब देखिए रीज़न क्या है कि इन लोगों ने ना अपनी पुट लॉन्ग की जो पोजीशंस थी उनको क्लोज किया है काफ़ी, तो उसकी वजह से डेटा आपको नेगेटिव से थोड़ा सा कम नेगेटिव दिखाई दे रहा है। और एक्चुअल में अगर आप देखेंगे तो ऊपर कॉल शॉर्ट तो इन्होंने किए हुए हैं, तो इनकी एक्सपेक्टेशन तो ये है कि मार्केट के पास ना ऊपर की साइड में तो एक रेजिस्टेंस है, अब वहाँ से मार्केट नीचे गिरे ना गिरे उसकी कोई गारंटी नहीं है, बट ये एक्सपेक्ट करके यही चल रहे हैं कि ऊपर मार्केट को जाने में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। इसके बाद अगर हम Proprietary Desk का डेटा देख के चलते हैं ना, तो इन लोगों ने क्या किया है, इन लोगों ने मार्केट के अंदर ना पुट शॉर्ट की पोजीशंस बनाई है अपनी, कॉल बाइंग भी करके गए हैं, ठीक है। तो ये तो एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि मार्केट जाएगा ऊपर की साइड में, ठीक है, ओवरऑल बुलिश होके जा रहे हैं मार्केट को लेके। तो अभी देखिए अगर हम Nifty की ऑप्शन चेन देख के चलते हैं तो पीसीआर चल रहा है पॉइंट सेवन सेवन पे, तो बीयरिश टेरिटरी में ही चल रहा है। और देखिए आपको दिखेगा एट द मनी के पास ना ज़्यादा कुछ काम हुआ नहीं है यार, ठीक है। ऑल्दो इन द मनी के अंदर जाके तो देखिए पुट राइटर्स का कॉन्फिडेंस है नहीं, उन लोगों ने अपनी पोजीशंस क्लोज करी है। इन द मनी के अंदर एक यहाँ पे हम कह सकते हैं ऑल्दो इतनी ज़्यादा पोजीशंस नहीं है कि इस पे ध्यान दिया जाए, 21,900 के आसपास जो है ये तब भी आप देख के चल सकते हैं। ऑल्दो पर ये 1500 2000 के आसपास कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं ना, तो थोड़ी इंटरेस्टिंग रहती है वाली चीज़, बट अभी तो इस पर इतना हम ध्यान नहीं देंगे। ऊपर की साइड में हमें ये दिखाई दे रहा है कि देखिए रेजिस्टेंस में कॉल राइटर्स ने अपनी पोजीशंस इस जगह पे तो क्लोज करी है 22,300 पे, ठीक है। अब ये भी हो सकता है कि देखिए यहाँ से शिफ्ट होके ये लोग इस जगह पे आए हों या इन द मनी में भी चले गए हों, ठीक है, कि कॉन्फिडेंस कुछ ज़्यादा ही हो। तो अभी देखिए ऑप्शन चेन के अंदर ना 22,200 वाला लेवल जो है वो मार्केट के लिए एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, बिकॉज यहाँ पे ओआई अच्छा खासा डेवलप है, ठीक है, इस वाले लेवल पे। ऑल्दो यहाँ पे 60 का प्रीमियम चल रहा है, तो आप ये मान के चलिए ऑलमोस्ट 22,250 वाला जोन जो है ना वो मार्केट के लिए एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस का काम करना चाहिए। नीचे की साइड में आप देखेंगे कि 21,900 वाला जो लेवल है ना, इसी वाले लेवल पे पुट राइटिंग थोड़ी बहुत हुई है और यही लेवल जो है वो मार्केट के लिए एक सपोर्ट का काम कर सकता है।
तो हमारे लिए ऑप्शन चेन के थ्रू सपोर्ट निकल के आ रही है 21,900 पे और resistance निकल के आ रही है ऑलमोस्ट 22,250 के आसपास, ठीक है। तो इसको मार्क करके रखिएगा। इसके बाद अगर हम Bank Nifty की ऑप्शन चेन देख के चलते हैं तो देखिए पीसीआर चल रहा है पॉइंट सेवन सिक्स पे और सिमिलर सिनेरियो है। देखिए कॉन्फिडेंस ना राइटर्स वगैरह का एट द मनी के आसपास तो कहीं पे है नहीं, ठीक है। देखिए आप देखोगे पुट राइटर्स का तो बिल्कुल ही कॉन्फिडेंस नहीं है, बिकॉज इन लोगों ने तो in the money out of the money में भी हर जगह पे पोजीशंस क्लोज करी, ठीक है। तो एक्सपेक्टेशन तो बियरिशनेस की ही ज़्यादा लग रही है ऑप्शन चेन को देख के, बट बस एक चीज़ का जो सपोर्ट है वो ये है कि बहुत एग्रेसिव कॉल राइटिंग कोई यहाँ पे भी नहीं हुई है, ठीक है। ऑल दो इन द मनी के अंदर जाके जो है कॉल राइटिंग ठीक ठाक हुई है। आप यहाँ पे देखोगे तो 46,000 से लेके 46,200 वाले लेवल पे काफ़ी अच्छे कॉल राइटिंग हुई है इन द मनी के अंदर। तो ओवरऑल एक्सपेक्टेशन तो देखिए नीचे की साइड की ही लग रही है और सपोर्ट भी आप देखेंगे तो 46,000 वाले लेवल पे ही लग रहा है। अब अगर कोई गैप डाउन ही हो जाए बहुत बड़ा तो बात अलग है, अदरवाइज अगर मार्केट कुछ फ्लैट वगैरह भी खुलता है तो नीचे की साइड की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा लग रही है ऑप्शन चेन को देखते हुए। बस इसमें एक चीज़ है कि देखिए जब इतनी एग्रेसिव पोजीशंस बन जाती है ना इन द मनी के अंदर जाके भी, तो क्या होता है अगर मार्केट गैप अप वगैरह करके खुल जाता है बाई चांस सपोज कीजिए, तो ये सब ट्रैप होते हैं, ठीक है, इन द मनी के अंदर जो कॉल राइटिंग वगैरह करके गए हैं, तो ये लोग अपनी पोजीशंस क्लोज करेंगे ना तो मार्केट के अंदर शॉर्ट कवरिंग रैली जनरेट हो जाती है उसकी वजह से। बट उसके लिए मार्केट को गैप अप करना पड़ेगा अच्छा खासा। अगर मार्केट छोटा मोटा गैप अप करके या फ्लैट ओपनिंग करता है तो, तो देखिए कुछ नहीं होता उसमें, तो छोटा मोटा प्रीमियम डिके ही हो जाता है इनके पास में, तो उसमें तो कोई ऐसा सच प्रॉब्लम होती नहीं है इन्हें। बट अगर कोई बड़ा गैप अप वगैरह हो जाता है तब ट्रैपिंग वगैरह हो जाती है, तब रिस्क में आके ये लोग अपनी पोजीशंस क्लोज करते हैं तो वो फर्दर अपसाइड मूव को ना ट्रिगर कर देते हैं, तो इसका ध्यान रखिएगा थोड़ा सा। अब देखिए Fin Nifty की एक्सपायरी है तो Fin Nifty की ऑप्शन चेन भी देख रहे हैं। Fin Nifty की ऑप्शन चेन में ना देखिए support 20,500 round off number भी है और यहीं पे सपोर्ट बनी हुई है एक अच्छी खासी, तो इसका ध्यान रखेंगे। इन द मनी के अंदर जाके कॉल राइटिंग भी हुई है मार्केट में, इन द मनी में पुट राइटर्स ने अपनी पोजीशंस क्लोज करी है, ठीक है। तो मार्केट के पास में अगर हम देखें तो 20,700 वगैरह वाला जो लेवल है वो मार्केट के लिए एक resistance का काम कर सकता है। सपोर्ट मार्केट के पास 20,500 के पास ही है। तो अभी देखिए सबसे पहले अगर हम Bank Nifty डिस्कस कर लेते हैं ना, तो Bank Nifty में ना मैं आपको बड़े टाइम फ्रेम पे एक बार ही लेके चलता हूँ, ठीक है। अभी आप देखिएगा यहाँ डे चार्ट पे मैं आपको लेके चलता हूँ तो आपको दिखाई देगा यहाँ पे ना, ये देखिए, ठीक है, मार्केट के अंदर ना ये एक चैनल बन रहा है, ठीक है, प्रॉपर चैनल है और मार्केट ना अपने उस वाले लेवल के सपोर्ट पे आया हुआ है बिल्कुल। तो अब देखिए एक दो तीन बारी तो रीटेस्ट होके मार्केट ऊपर की साइड में जा चुका है, यहाँ से हो सकता है चौथी बार भी ऊपर की साइड में चला जाए या फिर इसका फेलियर दिखा दे, कल मार्केट साइडवेज हो जाए एक दिन के लिए और उसके बाद में गिर जाए या कल ही गिर जाए मार्केट, ठीक है। तो देखिए ये वाला पॉइंट ना पोजिशनल जो लोग प्ले करते हैं उनके लिए बड़ा अच्छा है कि यहाँ से एक लॉन्ग स्ट्रैडल की स्ट्रेटेजी देखी जाए मार्केट के अंदर, तो वो आपको अपसाइड का मूव जो है वो इस चैनल के टॉप के आसपास तक, नहीं तो सेफर साइड पे रहना चाहते हैं तो इस वाले चैनल का आप ड्रॉ कर लीजिएगा, मिड के आसपास तक का आप टारगेट लगा सकते हैं। और अगर देखिए इसका ब्रेकडाउन होगा तो फिर अच्छा ब्रेकडाउन होगा, बिकॉज यहाँ से अगर आप देखेंगे ठीक है। तो ये चैनल का ब्रेकडाउन अगर यहाँ पे होगा तो ऑलमोस्ट मार्केट इस वाले अपने लो के आसपास तक आने की कोशिश करेगा, 44,800 के आसपास। तो इसीलिए मैंने वो थंबनेल के अंदर भी लिखा हुआ था कि मेक और ब्रेक लेवल है, तो इसका ध्यान रखिएगा थोड़ा सा, ठीक है। Bank Nifty के अंदर ये सिचुएशन बन सकती है, हो सकता है एक दो दिन मार्केट शांत हो जाए यहाँ पे और उसके बाद फिर अपसाइड और नीचे की साइड का मोमेंटम दिखाए, बट मोमेंटम तो आना है because इतनी इंटरेस्टिंग पोजीशन पे पहुँच चुके हैं हम। अभी देखिए कल हमने क्या डिस्कस किया था, तो देखिए मैंने आपको ये वाला चैनल दिया था कि इसके अंदर तो हम अवॉइड करेंगे, इसका नीचे ब्रेकडाउन होगा तो हम शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी देखेंगे, टारगेट्स हमारे 46 149 वाले लेवल के रहेंगे, राइट। अब ऑल तो देखिए ये वाली कैंडल ही बहुत बड़ी बन गई तो इसमें रिस्क टू रिवॉर्ड तो बड़ा ख़राब हो जाता है, बट देखिए सडन मार्केट के अंदर डिप आई थी तो किसी ने अगर बुक किया होगा तो उसे ठीक ठाक वन इस टू वन का ट्रेड मिल ही गया होगा वैसे, क्योंकि हमारे टारगेट के भी नीचे अचानक से ही जाके ऊपर की साइड में आ गया था, राइट, एक मिनट के अंदर अंदर ही, तो एक वन इस टू वन का ठीक ठाक ट्रेड मिल गया होगा यहाँ पे। अभी देखिए अगर हम Bank Nifty में कल के लिए देख लेते हैं ना, तो इंटरेस्टिंग पॉइंट्स कहाँ पे है हमारे। देखिए रिस्की ट्रेडर्स के लिए तो यहाँ पे भी इंटरेस्टिंग पॉइंट हो सकता है, वो मैं अभी बताता हूँ आपको, बट मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला हमारा 46,846 का लेवल। अगर इस लेवल के ऊपर 15 मिनट की क्लोजिंग आ गई, ठीक है, तो, तो हम बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखेंगे, हमारे टारगेट्स इसी वाले लेवल के रहेंगे 47,162 के, अगर मार्केट गैप अप वगैरह करके खुलता है। लेकिन अगर मार्केट गैप अप करके खुलता है और इस लेवल के ऊपर क्लोज नहीं कर पाता, ठीक है, ये लेवल है या फिर यहाँ पे भी मैं मार्क कर देता हूँ, ये वाला लेवल भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो ये 46,739 का जो लेवल है। अब रिस्की ट्रेडर्स के लिए तो देखिए ये है कि अगर इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग कर दी 15 मिनट की तो भी आप बाइंग की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, बट सेफ ट्रेडर्स के लिए तो ये वाला लेवल ही है 46,846 का। अब रिजेक्शन के लिए मैं आपको क्या बता रहा हूँ कि इन दोनों जगह से कहीं से भी मार्केट के अंदर रिजेक्शन आती है कि मार्केट ऊपर जाए और रिजेक्शन ले ले, ठीक है, इसलिए मैंने आपको ये रिस्की बताया क्योंकि पता लगा यहाँ से 15 मिनट की ऊपर क्लोजिंग दे दी बट इस लेवल के ऊपर निकला लेकिन रिजेक्शन लेके नीचे की तरफ आ गया, तो आपकी लॉन्ग साइड की स्ट्रेटेजी जो भी होगी, मतलब लॉन्ग साइड की अगर आपने कोई देखी होगी ट्रेड तो उसमें आपका ऐसे लेट हो जाएगा। तो यहाँ से अगर रिजेक्शन बनता है या इस वाले लेवल से रिजेक्शन बनता है, 15 मिनट की क्लोजिंग नहीं आती है, हम शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी देखेंगे, टारगेट्स हमारे रहेंगे 46,316 वाले लेवल के, और मैक्सिमम क्वांटिटी आप इस वाली जगह बुक करेंगे, नेक्स्ट टारगेट आपका 46,017 का रहना चाहिए। फर्दर देखिए अगर ब्रेकडाउन आता है इस लेवल के नीचे तो हमारे नेक्स्ट टारगेट 45,824 वाले लेवल के रहेंगे, ठीक है। अभी करंटली अगर हम देख के चलते हैं तो यूएस मार्केट तो ऑलमोस्ट 150 पॉइंट्स के आसपास अब दिखा रहा है, बल्कि यूएस नैस्डैक जो है वो ज़्यादा ऊपर चल रहा है, ठीक है। तो नैस्डैक में काफ़ी अपसाइड का मूव दिख रहा है, बट हमारा जो गिफ्ट Nifty है वो तो थोड़ा फ्लैट ही है, फ्लैट इससे थोड़ा सा डाउन है क्योंकि 22,135 पे हमारी क्लोजिंग आई है फ्यूचर्स की और 100 के आसपास हम चल रहे हैं, तो हल्का सा डाउन ही है तीस पे तीस पॉइंट के आसपास, तो ठीक है। अभी देखिए अगर हम Nifty डिस्कस कर लेते हैं तो Nifty के अंदर मैंने आपको बोला था इस वाले जोन को तो अवॉइड कीजिएगा बिल्कुल, ठीक है।
कि इस वाले जोन में तो हमें कोई अपॉर्चुनिटी मिलेगी नहीं, तो मार्केट ने पहले तो काफ़ी टाइम वेस्ट किया, उसके बाद मार्केट ने यहाँ से अपसाइड का मोमेंटम दिखाया। मैंने आपको बोलता इस लेवल के ऊपर निकलेगा तो हमारे टारगेट्स 22,150 के रहेंगे, राइट। तो देखिए इसमें तो मार्केट ने ब्रेकआउट भी दिया, ऊपर की साइड में भी गया, बट 125 वाले लेवल तक गया, तो हमारे लेवल तक तो गया नहीं। तो अभी देखिए अगर हम कल के लिए देख लेते हैं Nifty के अंदर, तो बुलिश अपॉर्चुनिटी तो हम देखेंगे इस लेवल के ऊपर ही, विच इज़ 22,165 के ऊपर। 15 मिनट की क्लोजिंग हमें इस लेवल के ऊपर मिलेगी, तभी हम कोई बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। टारगेट्स हमारे 22,245 वाले लेवल के रहेंगे, ठीक है। अगर मार्केट इस वाले लेवल से कोई सपोज कीजिए गैप अप वगैरह खुल के यहाँ पे कहीं पे खुलता है, ऊपर जाता है, 15 मिनट की क्लोजिंग इस लेवल के ऊपर नहीं देता, हम यहाँ से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। टारगेट्स हमारे पहले रहेंगे 2248 वाले लेवल के। उसके बाद देखिए नेक्स्ट टारगेट्स हमारा फिर आज, आज, आज का जो लो था ऑलमोस्ट 21,942 वाला लेवल जो है, ये हमारा टारगेट रहेगा। अब अगर कोई पोजिशनल प्ले करता है तो देखिए उसके लिए अगर कल ही कल में कोई बहुत बड़ी मूव मिल जाती है और मार्केट फर्दर नीचे आता है ब्रेकडाउन करके, तो नेक्स्ट टारगेट 21,846 वाले लेवल के हो सकते हैं। अब देखिए ये वाला एरिया जो है ना यहाँ पे, ये 22,165 से लेके प्लस हमारी जो ये वाली कैंडल है आज की हाई 125 से ऊपर, अब ये भी है तो रेजिस्टेंस का एरिया ही, ठीक है। अब अगर किसी को रिस्क लेना है, कोई रिस्की अपॉर्चुनिटी देखनी है, तो यहाँ से एक शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी देख सकता है, बट अपना स्ट्रिक्ट एसएल रखिएगा कि 15 मिनट की जैसी क्लोजिंग इस लेवल के ऊपर निकल जाए तो आप बाहर निकल जाएंगे उसके अंदर से, because फिर यहाँ से अगर और आप देखेंगे तो आपका टारगेट तो वही है, पहला टारगेट ये वाला 22,048 और उसके बाद में फिर 21,942 का लेवल। बाइंग साइड का मैंने आपको बता ही दिया, अप साइड का मूव आएगा तो ये हमारा टारगेट रहेगा। अब देखिए Fin Nifty की एक्सपायरी है तो Fin Nifty भी डिस्कस कर लेते हैं। Fin Nifty के अंदर मैंने आपको बताया था ये लेवल ब्रेक होगा हमारा 2531 का लेवल, हमारे नेक्स्ट टारगेट जो है 24, 24 वाले लेवल के रहेंगे, ठीक है। ये बाइंग जोन था हमारा, आप देखिए एग्जैक्टली यहीं पे विक बनी, मार्केट आया और यहाँ से ऊपर चला गया। तो मैंने आपको ये भी बताया था कि ये एक तरीके से बाइंग जोन हो सकता है, तो यहाँ से बाइंग अपॉर्चुनिटी बनेगी तो टारगेट्स हमारे 2531 के हो सकते हैं। तो अब यहाँ से एक तरीके से देखा जाए तो दो ट्रेड मिले होंगे आपको, नीचे की साइड का भी और ऊपर की साइड का भी। अब देखिए मैं तो आप लोगों को बोलूँगा कि आप लोग ना एक प्रॉपर टेक्निकल एनालिसिस पहले सीख लीजिए, उसके बाद ही मार्केट के अंदर कोई अपॉर्चुनिटी देखा कीजिए, ठीक है। देखिए जैसे मैंने आपको ये बताया कि इस लेवल के नीचे मार्केट के अंदर अगर ब्रेकडाउन होगा तो ये आपके टारगेट्स हो सकते हैं इस वाले लेवल। अब मैंने वो क्यों देख के बोला, क्या लेवल निकाल के बोला, वो आपको नहीं पता ना वो वाली चीज़। तो अगर आपने कोई अपॉर्चुनिटी देखी भी है डाउन साइड की तो हो सकता है आप इस वाले लेवल तक ना रुक पाएँ उसमें, ठीक है। बट अगर आप टेक्निकल वगैरह थोड़ा बहुत सीख लेंगे ना तो आपको आइडिया भी रहेगा, फिर आपको दूसरे बंदे की एनालिसिस पे ना थोड़ा कॉन्फिडेंस भी आता है कि अच्छा इन्होंने ये ऐसा बोला है तो इसलिए बोला है, या ये वाली चीज़ है। और किसी के साथ में भी आप किसी और का अगर वीडियो वगैरह भी देखते हैं तो उस वाले केस में भी टेक्निकल थोड़ा सीख जाएंगे तो ज़्यादा आसानी हो जाएगी, मतलब अगर आप अपॉर्चुनिटी देखते हैं ट्रेडिंग वगैरह में।
तो अभी देखिए कल के लिए अगर हम देख लेते हैं Fin Nifty के अंदर, तो देखिए ये लेवल इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, 2748 का लेवल। इस लेवल के ऊपर 15 मिनट की क्लोजिंग आती है, हम बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। टारगेट्स हमारे 2832 के रहेंगे। यहाँ पे आप मैक्सिमम क्वांटिटी अपनी बुक करेंगे, बिकॉज देखिए शॉर्ट कवरिंग भी जनरेट हो सकती है, ठीक है। और अगर शॉर्ट कवरिंग जनरेट होगी तो वो आपको इन वाले लेवल्स के आसपास तक भी लेके जा सकती है, ये 20,960 वाले लेवल के आसपास। बट प्रॉपरली सिस्टम के साथ में चलना होता है, तो आप यहाँ से अगर निकलेंगे तो आपका टारगेट यही है, मैक्सिमम क्वांटिटी आप यहीं बुक करेंगे। एक आध लॉट कोई आप रिस्क ले सकते हैं जिसमें आपके नेक्स्ट टारगेट 2960 वाले लेवल के हो सकते हैं अगर शॉर्ट कवरिंग जनरेट हुई तो। अगर इस वाले लेवल से मार्केट ऊपर जाता है, 15 मिनट की क्लोजिंग इस लेवल के नीचे ही देता है, ठीक है। ऑल्दो ये पूरा का पूरा जोन ही है यहाँ तक का, इसमें अगर कहीं पे भी रिजेक्शन की कैंडल बनती है, ये आपका लेवल है 20,700 से लेके ऑलमोस्ट 50 पॉइंट का ये जोन है। ये जब तक मार्केट इसको क्रॉस नहीं करेगा तब तक बुलिश अपॉर्चुनिटी तो देखनी नहीं है। अगर यहाँ कहीं पे भी खुलता है और रिजेक्शन वाली कैंडल बनती है 15 मिनट की, तो शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी ही देखेंगे। पहला टारगेट 2595 का रहेगा, नेक्स्ट टारगेट हमारा 2517 वाले लेवल का रहेगा। कल देखिए मार्केट अगर नीचे यहाँ कहीं इस वाले लेवल के आसपास खुलता है ना, तो हमारे लिए बेकार मार्केट है। उस वाले सिनेरियो में हम निफ-, फिर Nifty को अवॉइड करेंगे, बिकॉज देखिए फिर ना इस वाले जोन के अंदर मार्केट फंसा हुआ रह सकता है। तो एक तरीके से ना कल बेस्ट अपॉर्चुनिटी Fin Nifty में सेल ऑन राइस की ही बनेगी इस वाले लेवल से ही कहीं से। अदरवाइज अगर इसका ब्रेकआउट होगा तो यहाँ से हम बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। नीचे की साइड से हम अवॉइड करेंगे। कॉल राइटर्स पुट राइटर्स का ग्राफ देख के आप 11:30-12 बजे के बाद में कोई अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, अदरवाइज अवॉइड कीजिएगा इसको। So this is my analysis for tomorrow. Thank you for watching my video guys. Have a good day.